तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे गेल के स्टॉक की। गेल के स्टॉक में आज बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट हो गई है, बहुत ही बड़ी जो है आपको तेजी देखने को मिल रही है। आज ये जो स्टॉक है 3.63% की रैली के साथ 189 की प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। 5 डेज में देखो 3.94% की और 1 ईयर में 80% के बढ़िया returns हैं। ये जो स्टॉक है देख सकते हो continuously higher highs and higher bottom form कर रहा है, एक चैनल फॉर्मेशन दिख रही है, एक बुलिश रिवर्सल दिख रहा है। तो आइए इसका टेक्निकल चार्ट और Valuations का डाटा डिस्कस कर लेते हैं। नए आए हो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों ये company oil and gas sector की एक लार्ज कैप कंपनी है, पीएसयू सेक्टर की कंपनी है। यदि इसका दिसंबर क्वार्टर का रेवेन्यू देखें तो वहां पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी। और यदि प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट लास्ट 1 ईयर से कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। इसका कारण है कि कंपनी के जो मार्जिन है वो इंप्रूव हो रहे हैं। यहाँ पे देखो दिसंबर 22, देन मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर, तो कंपनी का जो प्रॉफिट है कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है। क्योंकि दोस्तों जब किसी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है, कंटिन्यूसली बढ़ता है, तो उसके Fundamentals भी इंप्रूव होते हैं, तो ROE परसेंटेज भी इंप्रूव होती है। अब इसकी एक बार Valuations का डाटा भी हम आपके साथ शेयर करते हैं कि कंपनी ये करंटली किस वैल्यूएशन पे आपको मिल रही है। दोस्तों ये जो स्टॉक है ये 14.93 नियरली 15 के पीएलई पीई मल्टीपल पर मिल रहा है। सेक्टर की पीई मल्टीपल 20 है और प्राइस टू बुक रेशो भी सही है 1.65 की है। तो valuations are looking quite attractive. Company के Fundamentals देखें तो स्टॉक बहुत ही सही वैल्यूएशन पे है, Dividend यील्ड भी बहुत ही अच्छा है, 2.73% का Dividend यील्ड है, ROE परसेंटेज 7.25% की है, ठीक है। तो Fundamentals ओके दिखाई दे रहे हैं, Valuations भी बहुत ही सही हो चुकी हैं, फाइनेंशियल रिपोर्ट भी बहुत ही शानदार है। Company oil and gas distribution sector में काम करती है और नेचुरल गैस प्रोसेसिंग में भी कंपनी का अच्छा बिजनेस है, साथ के साथ डिस्ट्रीब्यूशन का भी बिजनेस है। डिफरेंट टाइप के गैस प्रोडक्ट्स में कंपनी बहुत ही बड़ा काम करती है, बिजनेस करती है। Shareholding देखें तो आप देख सकते हो एफ आई आईज भी इस कंपनी में एक बड़ा पैसा लगा के बैठे हैं, 14% के अराउंड स्टेक है, Mutual funds का बहुत ही बड़ा और डी आई आईज का बहुत ही बड़ा स्टेक है। तो Shareholding पैटर्न भी बहुत ही अच्छा मिक्स है। तो आने वाले टाइम में दोस्तों आपको इस स्टॉक पे स्टॉप लॉस लगा के जो है वो ट्रेडिंग करने की राय है। ये जो स्टॉक है 200 के लेवल को क्रॉस करने की कोशिश करता है इन द शॉर्ट टर्म, क्योंकि यदि नंबर सही रहे तो ये स्टॉक फिर अपने ऑल टाइम हाई को क्रॉस करेगा और इसका जो 200 का लेवल है वो भी ब्रेक होने की कोशिश कर सकता है। तो इसलिए दोस्तों हम यही कहेंगे इस स्टॉक पे आपको जो है वो पॉजिटिव टारगेट देखने को मिल सकते हैं। ऑल दो जेफरी की तरफ से अंडर परफॉर्म की कॉल आ रही है, लेकिन उनके टारगेट इस स्टॉक पे बढ़ गए हैं। और देख लेते हैं कि, अ, जो जेफरीज है उनकी तरफ से क्या टारगेट जो है वो दिए जा रहे हैं। According to the brokerage the risk reward ratio is very very favourable for the stock. जैसे हमने वैल्यूएशन बताई है, वैल्यूएशन बहुत ही सही है और कंपनी का बिजनेस बहुत ही बढ़िया है। New tariffs will be notified effective from June 24।
क्योंकि जो petroleum natural gas regulatory board है notification makes no reference to the higher gas cost for GAIL. And आप देख सकते हो कि जो P N G R B under the ministry of petroleum regulates the refining, purchasing, storage, transportation, distribution, marketing and sales of petroleum and petroleum products, natural gas excluding production of crude oil and gas. तो मतलब ज़्यादा इम्पैक्ट इस कंपनी पे नहीं रह सकता है, जो भी मिनिस्ट्री ने डिसीजन लिया है उसका ज़्यादा इम्पैक्ट जो है वो कंपनी पे नहीं रह सकता है। एंड कंपनी के प्रोजेक्ट्स जो है वो वेल प्रोसेस कर रहे हैं। And company also plans to commission its first green hydrogen gas plant. तो क्वार्टर थ्री में भी कंपनी के नतीजे रहे थे अच्छे और अभी क्वार्टर फोर में कंपनी के नतीजे अच्छे रहने के चांसेस हैं। तो इसलिए दोस्तों risk reward ratio quite favourable है और इसके जो टारगेट है जैसे हमने आपको पहले ही बताया 200 से लेके 220 तक के जो है वो आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं इन द शॉर्ट टर्म. तो अपना स्टॉप लॉस लगा के गेल के जो टारगेट है फॉलो करते रहें, कंपनी बहुत ही अच्छी है। लॉन्ग टर्म के लिए क्लियरली एक मल्टी बैगर कंपनी ही है और फेयर वैल्यू भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। सो थैंक्स अगेन दोस्तों, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। Thanks again.